कर दो है कि अध्यूंट करने की कोशिश वह अगला का लगा सकता है फिर कहा लगा सकता है प्लोधिंग पर और फिर बताओ का लगा सकता है अधर कर दूंँर अधर ट्रांस्पोर्ट एफ ओजाद नहीं प्रांस्पोर्ट और फिर एक अधर कर देते हैं जो भी खर्चे हमने यहां नहीं लिए तो फूड पर हजार कर लें जादा कितने करें बोलो जितना तुम बोलो पांच जार फूड पर दो सब्सक्राइब कितने कर दिए यहां पर पांच जादा लगाएगा तो पैसे बचा नहीं है तो दो जार मालने पर त्रांस्पोर्ट पर लगा लो कितना तीन जार मालो तो तो फूड पर लेते हैं तो टो टो लागे हमारा तीस हीजार तो टोड़ा क्लारिटी जाएगी देखने में तो अब सबसे पहले मुझे इसका बनाना पड़ेगा गराफ ठीक कैसे बनाओगे ड़े तो तुझ है शिफ्ट दबा कर यहां पर स्लेट करेंगे पढ़ा इसकोमट प्रम स्लेट करते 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 क्या कर ओगी है और सबसे पहले आप जाओगे इंसेर्ट पर कि ग्राफ रिकमेंडदेश्च चार्ट यह आगे हम पाइचार्ट पे और यह आपके सामने हरे बन जिसमें आपको पसंटेज देखो यह मेरी पसंटेज भी आगी यहां पर थोड़ों सा जूम इंग कर लेते हैं क्लारीटी हो जाएगी थोड़ी सी अब देखो में समस्य है कि बनाएंगे कैसे बनाना बचपन से बना तो हम जगा आएंगे ड्रो पर शोड़ों कर लेते हैं अब किया क्या है सबसे पहले ध्यान रखने वाइटम क्या किया यहां पर सबसे ने टोटल बेटा आपको जग्राफ बनाना यहां पर तो असा हम स्टी ही पाएंगे कि इसको ठाक करते इधर है कि लोड़ा में को स्पेस चाहिए तो मैं इसको इसको इसकार हूँ बस ठीक है पहली आइटम में ही क्या कर दोगे 5000 दिवाइड बाए 30,000 कितना आगे बताव पसंटेज कितना आ गया फूड का पसंटेज बन रहा है मेरे सांब से 17 कितना बन गया तीन जरो से तीन जरो गई तेक है फाइव बन जा और फाइव जिग्जा तेक अब काटेंगे यह कटेंग अब 16 पॉइंट कुछ आएगा तो हमने एक्जैक्ट लेलिया फोड़ा सा एप्रोक्स करते हुए 17 कितना बना लिया 17 आपको ऐसे सारी पसंटेज बनानी है अगली पसंटेज कितनी आ रही देखो अप एजुकेशन कितना है तितिस इसका मतलब जब आपको सोल करें तितिस आपको पसंटेज निकाल नहीं दे रखी होगी आपको खुद निकाल लिए एक और के एकजाम्पल लेलो कैसे निकालोगे अब हम आगे करेंगे इस पर अब हम आगे करेंगे इस पर अब हमें निगालनी क्या होगी यहां निगालना होगा पसंटेज होगी अब हमें चेट डिगरी इंदर ने तो ग्राफ आपका ओटमेंटिक बिना दिया आपको तो डिगरी की साथ कैसे बनाओंगे अगर आप दिगरी निगालने के लिए कुछ नहीं करना आपको सिर्फ यहां अब डिगरी का फॉम्ला याद कर लो मैं अगर दिगरी का फॉम्ला बोलू तो डिगरी का फॉम्ला होगा थीन सो सांट मंटी प्रसंटेज जितनी भी है तुसे पहले केस में तीन सांट मंटीप्लाइब तो बना लेंगे तो यह ओगया आपका 360 मंटी प्लाइब इंडर सिस्टी वन पॉइंट टू परसंट आ तो मैं लिख दे किसी वागे एक लिट्रह गया सबसे पहले काम आपको है एक रेडियस कीचना ठीक है तो मैं एक सरकल बना होगे आप एक सबसे पहले एक रेडियस करने के बाद आपको ध्यान अकने जो भी आप दी लिव यूज करोगे वह रेडियस का जो कोना है वह जीदो से शुरू होना ठीक है मतलब मेरे साब से अगर आप यहां पर ले रहे हो तो नीचे वाद डिगरी लेना पड़ेगा डी है किसी के बस अन उसको क्या कर देंगे और देखना पड़ेगा जीरो कहां पर नीचे वाले में बन रहा है या उपर वाले में बन रहा है नाइटी से नीचे छोटा तुम्हें दिख जाएगा तो उसके कोड़िया को डी सेट करने के बाद आपको किदे डिगरी मेजर करनी है 61.2 उसके पाद सब्सक्राइब दुबारा सबंस्क्राइब इस फृट्स के तूद पाद में चैड़िय के पूंद 2-16 लास्ट वाला अपने आप आज़ाता है नहीं है को यह पूर्शन बन जाता है कोई प्रोब्लम यह आद दक कोई प्रोब्लम मच्छे इस नहीं सर रहा है समझ सब्सक्राइब यहीं है दो तिन में और लिखवा देता है ठीक है थोड़ा सा नीचे बनाते हैं इसका और पाइचार्ट के लिखते थीक है दो दे को मेरे इसाब से कुछ-कुछ फोमले जो पता होना चाहिए पाइचार्ट वहलों के लिए एक पर या फिर रूपीज जो भी मान लो अप्सक्राइब यह एक फोमला याद कर लो च्छासए पर यह नहीं याद करने सीज़ा लगाना है डिग्री इस इक पर बताओ अगर सीज़ा लगाने के लिए क्या करो की नहीं काम करो आप ना जैसे की लिको स्पेंड अपोन में टोटल इन्टु यह पसंटेज ना करके सीधर 360 कर दो सीधर क्या कर दो 360 को बैटा फॉमले यां दोने चीए विकोज कभी कबर क्या होता है कि पाई के जो कोशन हो जाता है उसने क्या कर देदी आप से पूछे का मांट क्यों कि तुए यह ना उसने डिगरी देदी आम से उसने डिगरी देदी वह बोले कि 36 दिगरी यह तो टो टिल जो बंदे की इंक तो क्या करें लागांगे कितने आ रही है शत्तिस स्पेंड हमें पता निसे तो मांगी रहे तो टोटा कितना था था 30,000 कितना डिगरी यह तो कैसे करोगे इस 360 को नीचे ले ओ 36 अपन में 360 और यह मंटी यह 0 यहां किसे लगी है तीख है और यह जाए कर देचीए और इस गल ही कोशन में मैंने करवा रखा है यह देखो अगर यहां पे 36 डिगरी है और टोटल 30,000 है तो स्पेंड होगा 3,000 है और सेम मेरा आंसर आता 3,000 तो आप से तेड़े तेड़े करके कोशन भी पूछे जा सकते हैं बात समझा रही है तो यह कि इन फॉर्मले भी करते जाहरी इन्पोर्टेंट है इनों फॉर्म लोगों ध्यान से याद रखना है आप ठीक है बेरे काल से पाई वेली क्लास होती है खतम बेरे काल से कुछ नहीं रा गया स्टिंदर ठीक है